Welcome to all my dear student, मैं मुकेश सर आप सभी का स्वागत करते हैं। स्टूडेंट आज की इस क्लास में स्टूडेंट अगर आपसे हिंदुस्तान के किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो यकीन मानिएगा स्टूडेंट आज की क्लास आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि स्टूडेंट एक ऐसे टॉपिक के ऊपर बात करने वाले जो कि यहाँ से आप सभी के एग्जाम में भर भर के प्रश्न पूछे जाते हैं। उस टॉपिक का नाम है भारत की मिट्टियाँ। इस क्लास के अंदर आज हम लोग कवर करने वाले भारत की मिट्टियों से बनने वाले उन सभी प्रश्नों का आज संग्रह लेकर आए हैं जहां से कि आप सभी के एग्जामिनर प्रश्न पूछ सकता है। इस क्लास के अंदर आप सभी के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन लिया गया है। जैसा कि स्टूडेंट आप लोग देख पा रहे हैं कि सारे प्रश्न आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट और एग्जाम ओरिएंटेड लिया गया है। अगर आपसे इस क्लास का PDF download करना चाहते हैं तो मैं इस क्लास में आप सबको बताने वाला हूँ कि आपसे इस क्लास का PDF कहां से डाउनलोड कर एक नोट्स तैयार कर सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक आपसे जुड़ देखिएगा। स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट आज की इस क्लास को। इस क्लास का जो फर्स्ट प्रश्न है आप सभी का कह रहा है कि भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के अनुसार भारत में कितने प्रकार की मिट्टियां पाई जाती हैं। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के अनुसार भारत में कितने प्रकार की मिट्टियां पाई जाती है? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का 8, यानी कि 8 प्रकार की टोटल मिट्टियों की प्रकार हो जाती है। ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट। प्रश्न नंबर है 22 नंबर, क्षेत्रीय विस्तार और कृषि में महत्व की दृष्टि से भारतीय मिट्टी के कितने प्रमुख वर्ग हैं? तो भारतीय मिट्टी के वर्गों की बात करें तो राइट आंसर हो जाता है आप सभी का 4 हो जाएगा option number C. Option number C आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, प्रश्न नंबर 3। प्रश्न नंबर 3 आप सभी से पूछा जा रहा है कि भारत की सर्वाधिक महत्वपूर्ण मिट्टी कौन सी है? तो भारत की सर्वाधिक महत्वपूर्ण मिट्टी की बात करें स्टूडेंट कौन सा हो जाएगा? तो ये हो जाता है जलोढ़ मिट्टी। ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, जलोढ़ मिट्टी। स्टूडेंट आप सभी की मिट्टी से बनने वाले उन सभी प्रश्नों का संग्रह लिया गया है जहां से कि एग्जामिनर आप सभी से प्रश्न पूछ सकता है। एंड आप सभी की इस क्लास में आप सभी को ये भी देने वाला PDF भी आप सभी को प्रोवाइड किया जाएगा, वो भी फ्री में। ठीक है ना, तो वीडियो को इन तक आप सभी जरूर देखिएगा। अगला प्रश्न आप सभी का 4 नंबर का आ रहा है कि भारत के सर्वाधिक क्षेत्र पर किस प्रकार की मिट्टी का विस्तार पाया जाता है? तो भारत के सर्वाधिक क्षेत्र पर बात करें मिट्टी का विस्तार पाया जाता है तो ये जो मिट्टी हो जाती है वो जलोढ़ होती है।
ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, जलोढ़ मिट्टी का विस्तार सबसे अधिक है, सर्वाधिक हो जाएगा। ठीक है, अगले प्रश्न को और बात करते हैं, क्षेत्रफल के आधार पर भारत की मिट्टियों का सही अवरोही क्रम क्या है? तो क्षेत्रफल के आधार पर भारत की मिट्टियों का अवरोही क्रम की बात करें तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का 5 का ऑप्शन नंबर बी, जलोढ़, लाल, काली और लेटेराइट मिट्टी। ठीक है ना, ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, प्रश्न नंबर 6 एंड 6 नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि भारत के विभिन्न क्षेत्रों में विभिन्न प्रकार की मिट्टियां पाई जाती हैं, इसका प्रमुख कारण क्या है? यानी कि भिन्न भिन्न क्षेत्रों में भिन्न भिन्न प्रकार की मिट्टियां पाई जाती है, डिफरेंट डिफरेंट सोल पाए जाते हैं, उसके मुख्य जो कारण है क्या हो जाएंगे? तो ये हो जाता है आप सभी के जलवायु संरचना एवं उच्चावच की विविधता के कारण ऐसा होता है। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, प्रश्न नंबर 7 एंड 7 नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि तटीय मैदानों और उत्तर भारत के मैदानों में उत्कृष्ट मृदा है। जो तटीय मैदानों और उत्तर भारत के मैदानों में उत्कृष्ट जो मृदा हो जाएगी, मृदा यानी मिट्टी, तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का 7 का ऑप्शन नंबर यानी कि वो जलोढ़ मिट्टी है। आप सभी को पहले मैंने बताया कि जलोढ़ मिट्टी का जो विस्तार है वो सर्वाधिक क्षेत्रों में अधिक है, ठीक है ना, अधिक क्षेत्रों में है। अगला प्रश्न आप सभी का 8 नंबर कि नवीन जलोढ़ मिट्टी को अन्य किस नाम से भी जाना जाता है? तो नवीन जलोढ़ मिट्टी को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का खादर। खादर मिट्टी के नाम से भी नवीन जलोढ़ मिट्टी को जाना जाता है, ऑप्शन नंबर ए। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, प्रश्न नंबर है आप सभी का 9 नंबर का है कि पुरानी जलोढ़ मिट्टी को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो पुरानी जलोढ़ मिट्टी की बात करें कि अन्य किस नामों से जाना जाता है, क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट आप सभी के लिए स्टूडेंट लिया गया है, ठीक है ना। तो 9 का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी कि बांगर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 9 का। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, प्रश्न नंबर 10 एंड 10 नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि भारत के उत्तरी मैदान की मृदा सामान्यतः कैसी बनी है? भारत के उत्तरी मैदान की मृदा सामान्यतः कैसी बनी है? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का 10 नंबर का बी, यानी कि चलोचन है से है, ठीक ना, तलोचन से है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं प्रश्न नंबर 11 कि गंगा के जलोढ़ मिट्टी की भूमि सतह के नीचे है लगभग, गंगा के जलोढ़ मिट्टी की भूमि सतह के नीचे है लगभग कितनी है? तो 11 का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, 600 मीटर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 11 का।
स्टूडेंट आप सभी से छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप सभी चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इकलौता चैनल है जहां से कि आप सभी के लिए डेली बेहतर से बेहतरीन करने का प्रयास किया जाता है। अगले प्रश्न को और बात करते 12 नंबर, गंगा के मैदानों की पुरानी कछारी मिट्टी कहलाती है। गंगा के मैदानों की पुरानी कछारी मिट्टी की बात करें तो 12 का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का बांगर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा बांगर। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर 13 एंड 13 नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस प्रकार की मिट्टी के लिए न्यूनतम उर्वरक की आवश्यकता होती है। यानी कि ऐसा कौन सा मिट्टी है जिसके उर्वरक के लिए न्यूनतम मिट्टी की जरूरत होती है। तो राइट आंसर सॉरी जो मिट्टी के लिए न्यूनतम उर्वरक की क्या होती है, जरूरत होती है। तो 13 का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का सी यानी कि जलोढ़ मिट्टी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 13 का। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर है आप सभी का 14 एंड 14 नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि गंगा के मैदान की पुरानी कछारी मिट्टी कहलाती है। ये तो अभी इस क्वेश्चन को लगाए तो रिपीट कर चुका है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बांगर। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर है आप सभी का 15 नंबर, भारत में समस्त स्थल भाग का कितना प्रतिशत जलोढ़ मिट्टी से ढका हुआ है। यानी कि भारत के समस्त स्थल भाग की बात करें कि कितने प्रतिशत भाग पर सिर्फ जलोढ़ मिट्टी ही पाया जाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का 15 नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी 24% भाग पर सिर्फ जलोढ़ मिट्टी ही देखने को मिलता है। तो ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है ना। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर है आप सभी का 16 एंड 16 नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि जलोढ़ मिट्टी में जब बालू के कणों और चीका की मात्रा लगभग बराबर होती है तो उसे क्या नाम दिया जाता है। कह रहे कि जलोढ़ मिट्टी में जब बालू के कणों और चीका की मात्रा लगभग बराबर होती है तो उसे क्या नाम दिया जाता है। तो 16 का हो जाएगा डी यानी कि दोमट कहा जाता है। क्या कहा जाता है स्टूडेंट? उसको दो मट कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर है आप सभी का 17 नंबर, भारत में पाई जाने वाली कौन सी मिट्टी क्रेस्टोसियम युग में दरारी उद्भेदन से निक्षेपित पदार्थों से बनी है। तो 17 का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी यानी कि काली मिट्टी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा।
<clears throat> अगले प्रश्न को और बात करते हैं 18 नंबर, निम्न में से कौन सी मिट्टी प्रायद्वीपीय भारत में अधिकतम क्षेत्र पर विस्तृत है? करें कि निम्न में से कौन सी मिट्टी प्रायद्वीपीय भारत में अधिकतम क्षेत्र पर विस्तृत है। 18 का जो राइट आंसर हो जाएगा ए यानी कि काली मिट्टी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, प्रश्न नंबर है आप सभी का 19 नंबर, कपास की खेती के लिए सर्वोत्तम मिट्टी होती है। यानी कि कपास की खेती अगर आप सभी को सर्वोत्तम करना हो तो उसके लिए जो बेस्ट से बेस्ट जो सॉइल होती है वो कौन सी होती है। तो ये ऐसे प्रश्न आपसे के एग्जाम में कई बार पूछे गए, लेकिन स्टूडेंट इसको क्या गलती कर बैठते हैं कि इसको एक छोटे छोटे से टॉपिक के रूप में देखते हैं, जिसके कारण से एग्जाम में इसके प्रश्न छूट जाते हैं, ठीक है ना। तो ऐसे गलती नहीं करना है। 19 का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ए यानी कि काली मिट्टी कपास के लिए सर्वोत्तम मिट्टी मानी जाती है। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, प्रश्न नंबर है आप सभी का 20 नंबर, कि लावा के प्रवाह से किस मिट्टी का निर्माण होता है। आप सभी ने ज्वालामुखी के बारे में पढ़ा होगा कि उसके जो लावा निकलते हैं उनसे कौन सी मिट्टी बनती है, निर्मित होती है। तो 20 का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का बी यानी कि काली मिट्टी। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, प्रश्न नंबर 21 नंबर, काली मिट्टी का विस्तार पाया जाता है। तो काली मिट्टी के विस्तार की बात करें स्टूडेंट, ये पाया जाता है, सबसे अधिक की तो बात नहीं किया जा रहा है, लेकिन यहाँ पर जो पाया जाता है आप सभी के इनमें से सभी जगहों पर पाया जाता है। महाराष्ट्र में भी देखा गया है, मध्य प्रदेश और गुजरात, इन तीनों स्थानों पर, तीनों राज्यों में देखने को मिलता है। अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी के यहाँ पर, हाँ सही है, यहाँ पर देखते हैं अगले प्रश्न को 22 नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है, क्रियगुण मृदा किसकी कृषि के लिए सर्वाधिक उपयोगी होती है। तो रेगुड़ मृदा की बात करें किसके कृषि के लिए सर्वाधिक उपयुक्त होती है। 22 का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी यानी कि कपास के लिए ऐसा सर्वाधिक उपयोग होती है। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, आप सभी का 23 नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी जैव पदार्थों से भरपूर होती है। यानी कि ऐसा कौन सा मृदा है या मिट्टी है वो सर्वाधिक जैव मृदा से भरपूर होती है। 23 का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ए यानी कि काली मृदा, ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, प्रश्न नंबर 24 नंबर, काली मृदा के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है।
काली मृदा के संबंध में निम्नलिखित में से ऐसा कौन सा कथन है जो कि इसे सूट नहीं करता है, डिफरेंट है। तो 24 का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का कौन सा कथन असत्य है। 24 का हो जाएगा आप सभी का डी, यानी कि इसकी जुताई अधिक करनी पड़ती है, ये बात असत्य है। ठीक है, अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट 25 नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि भारत में निम्नलिखित मृदाओं में से कौन सी बेसाल्ट लावा के अपक्षय के कारण निर्मित हुई है। 25 का जो राइट आंसर हो जाएगा बी, यानी कि रेगुड़ मृदा हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट 26 नंबर की किस मिट्टी में कृषि के लिए सिंचाई की आवश्यकता नहीं होती है, यानी कि ऐसे कौन सी मिट्टी है जिसे सिंचाई के लिए कृषि करें, किस मिट्टी में कृषि के लिए सिंचाई की आवश्यकता नहीं होती है। तो 26 का हो जाएगा आप सभी का बी, यानी कि काली मृदा, काली मिट्टी हो जाएगी। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी का 27 नंबर कि भारत में काली कपासी मिट्टी को किस स्थानीय नाम से जाना जाता है। करें कि भारत में काली कपासी मिट्टी को किस स्थानीय नाम से जाना जाता है। तो 27 का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का डी, यानी कि रेगुड़ हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट 28 नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से किस मिट्टी के बारे में यह कहा जा सकता है कि इसकी जुताई स्वयं होती रहती है। तो 28 का जो राइट आंसर हो जाए काली मृदा, because आप सभी को अभी बताया कि क्या किस मिट्टी में कृषि के लिए सिंचाई की आवश्यकता नहीं होती तो काली मिट्टी होता है। ठीक है ना। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट 29 नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि भारत में लाल मिट्टी का सर्वाधिक विस्तार पाया जाता है। तो भारत में लाल मिट्टी का सर्वाधिक विस्तार कहाँ पर पाया जाता है? तो 29 का हो जाएगा सी, यानी कि आंध्र प्रदेश एवं तमिलनाडु। आंध्र प्रदेश एवं तमिलनाडु में देखा जाए तो जो लाल मिट्टी है सर्वाधिक उसका विस्तार देखने को मिलता है। ठीक है ना। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी का 30 नंबर कि प्रायद्वीपीय भारत में क्षेत्रीय मृदा के निम्न प्रकारों में से कौन सा है। कह रहा है 30 नंबर प्रश्न की प्रायद्वीपीय भारत में क्षेत्रीय मृदा के निम्न प्रकारों में से कौन सा है। 30 का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का बी, यानी कि लाल और पीली मिट्टी, ठीक है, मृदा यानी कि मिट्टी। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर 30 का। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं प्रश्न नंबर है 31, तमिलनाडु के 2/3 क्षेत्र पर किस मिट्टी का विस्तार पाया जाता है। करें कि तमिलनाडु के 2/3 क्षेत्र पर किस मिट्टी का विस्तार पाया जाता है।
31 का हो जाएगा आप सभी के लाल मिट्टी का विस्तार देखने को मिलता है स्टूडेंट, ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर 33 नंबर की लाल मिट्टी के 32 नंबर की लाल मिट्टी के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? तो लाल मिट्टी के संबंध में असत्य कथन की बात करें तो 32 का हो जाएगा आप सभी का डी, यानी कि यह मिट्टी नदी घाटियों में पाई जाती है। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट 35 नंबर की लेटराइट मिट्टी महत्वपूर्ण रूप से पाई जाती है। तो लेटराइट मिट्टी की बात करें स्टूडेंट की वो मुख्य रूप से पाई जाती है, तो 33 का हो जाएगा आप सभी का ए, यानी कि मालाबार तटीय क्षेत्र में ये सर्वाधिक देखने को मिल जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न को और बात करते हैं 34 नंबर, किस मिट्टी में लोहे और एल्युमिनियम की ग्रंथियां पाई जाती है? कह रहा है कि किस मिट्टी में लोहे और एल्युमिनियम की ग्रंथियां पाई जाती है। तो 34 का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी, यानी कि लेटेराइट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। एंड अगले प्रश्न को और बात करते 35 नंबर की लेटराइट मिट्टी का प्राधान्य है। तो लेटराइट मिट्टी के प्राधान्य की बात करें तो 35 का हो जाएगा आप सभी का यानी कि माताबार तटीय पदार्थ, मालाबार तटीय पदार्थ हो जाएगा। अगला प्रश्न आपसे का 36 नंबर की भारत में निम्नलिखित में से कौन मृदा समूह लोहे का अतिरेक होने के कारण अनुर्वर हो जा रहा है? तो 36 का हो जाएगा आप सभी का डी, यानी कि लेटराइट मिट्टी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी के 37 नंबर, निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी सूख जाने पर ईंट की तरह कठोर एवं नीली होने पर दही की तरह लिपलिपा हो जाती है? ऐसी कौन सी मिट्टी है? तो 37 का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, लेटराइट मिट्टी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। अगले प्रश्न को और बात करते 38 नंबर का रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो 38 का राइट आंसर हो जाएगा यानी कि यह एक क्षारीय मृदा है। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट 39 नंबर के निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो करें कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो 39 का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का 39 का ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए, यानी कि लेटराइट मिट्टी में सिलिका की अधिकतम होती है। ठीक है, अगले प्रश्न को और बात करते 40 नंबर प्रश्न है कि भारतीय कृषि एवं अनुसंधान परिषद के अनुसार भारत की लगभग कितनी प्रतिशत भूमि पर मृदा अपरदन की समस्या से प्रभावित है? तो 40 का हो जाएगा आप सभी का डी, यानी कि 60% हो जाएगा। अगला प्रश्न 41 नंबर का है कि धान की खेती के लिए सर्वाधिक आदर्श मृदा कौन सी है? तो धान की खेती के लिए सबसे महत्वपूर्ण जो मिट्टी हो जाता है आपसी की जलोढ़ मिट्टी हो जाता है। क्या होता है? जलोढ़ मिट्टी, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अगला प्रश्न है उसी का 42 नंबर, निम्नलिखित में से किस राज्य में लेटराइट मिट्टी पाई जाती है? 42 का हो जाएगा उसी का सी यानी कि केरल में पाई जाती है, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है कि मृदा अपरदन रोका जा सकता है। 43 का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी यानी कि वन रोपण द्वारा। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर 44 की रेगुड़ मिट्टी का दूसरा नाम क्या है? तो रेगुड़ मिट्टी के दूसरे नाम की बात करें तो 46 का 44 का हो जाएगा यानी कि काली मिट्टी, ऑप्शन नंबर ए। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर हो जाएगा आपसे 45 नंबर की रेगुर मिट्टी सबसे ज़्यादा होती है। तो रेगुर मिट्टी की बात करें सबसे ज़्यादा होती है तो 45 का राइट आंसर हो जाएगा यानी कि महाराष्ट्र में। अगले प्रश्न को और बात करते हैं 46 नंबर की निझालन और ऑक्सीजन द्वारा निर्मित मृदा कौन सी होती है? तो 46 का हो जाएगा आपसी का सी यानी कि मखराला मिट्टी, ठीक है। अगला प्रश्न उसी का 47 नंबर, निम्नलिखित में से अपरदन कारण प्रयोगों में किसके कारण चंबल के खड़ू बने हैं? तो 47 का हो जाएगा उसी का डी यानी कि अनवाली का गली। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर है 48 की किस पदार्थ की मिट्टी में सर्वाधिक पदार्थ की अधिकतमता होती है? 48 का हो जाएगा आप सभी का यानी कि काली हो जाएगा। एंड अगला है आप सभी का 49 नंबर की महाराष्ट्र में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाली उपलब्ध मृदा का प्रयोग है, तो ये हो जाएगा आप सभी के काली मृदा। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर 50 नंबर, निम्नलिखित राज्यों में से किस में भारत की सबसे बड़ी अंतर्राष्ट्रीय लक्षणीय आर्द्र भूमि है? 50 का आंसर क्या होगा स्टूडेंट आप सभी को कमेंट बॉक्स में देना है। I hope आज की क्लास अगर आप सभी को अच्छा लगे तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसा हर एक मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास आप तक सबसे जल्द पहुंचते रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching my class and video को शेयर करना न भूलिएगा।